हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज हम लोग दो मैकबुक्स को कंपेयर करने वाले हैं जिसका आप लोगों ने बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट किया था पिछले वीडियो के अंदर। तो यहाँ पे हमारे पास है लेटेस्ट वाला एप्पल का M2 वाला मैकबुक एयर 15 इंचेस। तो ये बड़ा वाला है, इसका प्राइस भी ज्यादा है, लेकिन बहुत ही लाइट है, स्लिम है। तो इसका जो परफॉर्मेंस है और इसके जो फीचर्स है और इसके अंदर जो कुछ इन्होंने दिया है उसको हम कंपेयर करेंगे आज के टाइम के सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी मैकबुक से, जो कि है MacBook Pro 16 inches M1 Pro with 16 GB of RAM and 512 GB of SSD। दोनों के बेस वर्जन्स भी है। और यहाँ पे अगर आप एयर 15 इंचेस वाले को देखेंगे, एयर M2 वाले को, तो इसके अंदर आप एक अपग्रेड करेंगे तो 512 GB का SSD भी आपको मिल सकता है, 256 भी मिलेगा, 512। लेकिन M1 Pro जो है ये 512 से ही स्टार्ट होता है। तो इसको हम कंपेयर क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इनका प्राइस जो है काफी हद तक एक दूसरे के करीब है, सिमिलर है, एग्जैक्टली सेम नहीं है। थोड़ा आपको एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा M1 Pro 16 inches के लिए, लेकिन क्या ये उतना बेहतर डिवाइस है जितना आप ज्यादा पैसा देंगे, या फिर M2 Air 15 inches के लिए ही आपको जाना चाहिए? अभी हम चेकआउट करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहली बात यहाँ पे आते हैं Looks और design. तो यहाँ पे Looks और design काफी हद तक सिमिलर है, लेकिन जो 16 इंचेस वाला है प्रो वाला मॉडल, वो एयर 15 इंचेस वाले से थोड़ा सा हर डायमेंशन में बड़ा है। ओपन करने पे उसकी हाइट ज्यादा है, बंद करने पे उसकी थिकनेस थोड़ी सी ज्यादा है, विड्थ थोड़ी सी ज्यादा है। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि इसमें 16 इंचेस का Display आता है और इसमें आता है 15 इंचेस वाला। और वेट में अगर डिफरेंस की बात करें तो मैकबुक एयर M2 15 inches वाला जो है इसका वेट है डेढ़ किलो, 1.5 केजी, और M1 Pro 16 inches का वेट है 2.1 केजी, तो 600 ग्राम का फर्क है। बहुत लोग इसलिए भी जो है 16 इंचेस वाला नहीं लेते क्योंकि उनको लगता है काफी हद तक बहुत भारी भरकम होगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। 2.1 केजी आप आराम से उठा सकते हैं। तो अगर आपको एक स्लीक थिन स्लिम लैपटॉप चाहिए या मैकबुक चाहिए तो आपको एयर 15 इंचेस के लिए जाना चाहिए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इतना बड़ा कोई डिफरेंस है यहाँ पे, बहुत ही मार्जिनल डिफरेंस है। Ports की अगर बात करें तो आपको एयर 15 इंचेस के अंदर दो टाइप सी वाले पोर्ट मिलते हैं, थंडरबोल्ट वाले, और एक आपका मैगसेफ चार्जिंग पोर्ट है और एक 3.5 mm हेडफोन जैक है। इसके अलावा आप कोई भी इनपुट आउटपुट पोर्ट यहाँ पे नहीं पाएंगे। जबकि आपको मैकबुक प्रो 16 इंचेस वाला M1 Pro के अंदर एक मैगसेफ चार्जिंग पोर्ट, दो USB टाइप सी पोर्ट एक साइड पे, और साथ ही इसके अंदर एक हेडफोन जैक है, और ये USB टाइप सी पोर्ट जो है थंडरबोल्ट वाले। और दूसरे साइड पे भी आपको एक USB टाइप सी पोर्ट मिलता है, ये भी थंडरबोल्ट पोर्ट है, और आपको मिलता है एक HDMI out, साथ ही आपको मिलता है एक SD कार्ड रीडर। तो डेफिनेटली इनपुट आउटपुट पोर्ट जो है आपको यहाँ पे काफी सारे मिल जाते हैं। तो अगर आप एयर 15 इंचेस वाला लेते हो तो आपको एक अलग से USB हब लेना पड़ेगा। ये बेल्किन का है जो मैंने काफी साल पहले लिया था, चलता तो बहुत अच्छे से है, लेकिन इसका प्राइस है एट थाउजेंड रुपीज। तो इतना पैसा आपको एक्स्ट्रा स्पेंड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको बिल्ट इन मिल रहे हैं जितने भी Ports आपके लिए नेसेसरी है। अब यहाँ पे अगला जो कंपैरिजन है दोनों के डिस्प्लेज में है, और Display में जमीन आसमान का फर्क है। साइज में जमीन आसमान का फर्क नहीं, लेकिन Display की क्वालिटी में और Display के फीचर्स में। 15 इंचेस वाले एयर का Display का साइज डायगनली है 15.3 इंचेस, जबकि 16 इंचेस वाले का है 16.2 इंचेस डायगनली। अब डायगनली होने की वजह से यहाँ पे Display जो है सिग्निफिकेंटली बड़ा हो जाता है। तो 16 इंचेस में ये आपको एडवांटेज है। दूसरा एडवांटेज ये है कि एयर 15 इंचेस वाला जो है इसकी मैक्सिमम ब्राइटनेस सिर्फ 500 निट्स की है, जबकि प्रो M1 16 inches वाले की पीक ब्राइटनेस है 1000 निट्स की और HDR content व्यू करेंगे तो 1600 निट्स तक चली जाती है। और ये काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है अगर आप आउटडोर्स में कैफेज वगैरह में बैठ के जो है काम करते हैं। तो अगर ऑफिस में काम करते हैं तो इट्स ओके, लेकिन आउटडोर में कहीं भी काम करते हैं या वीडियो एडिटिंग करना है आपको या कोई और ग्राफिक्स वाला काम करना है तो आपके लिए ब्राइटनेस बहुत काम की है। और एक मेजर डिफरेंस ये है कि एयर 15 इंचेस जो है ये 60 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट वाले Display का आता है, जबकि M1 Pro जो है ये आता है 120 हर्ट्ज के प्रो मोशन रिफ्रेश रेट वाले Display के साथ। तो Display के मामले में बहुत ज्यादा सुपीरियर है 16 इंचेस वाला MacBook Pro M1 Pro। Keyboard और ट्रैक पैड लेकिन दोस्तों बहुत ही ज्यादा सिमिलर है, दोनों के ऑलमोस्ट सिमिलर साइज के है, ज्यादा आपको कोई फर्क महसूस नहीं होगा। कीबोर्ड का जो कीज का ट्रैवल वगैरह है वो सब जो है फैंटास्टिक है, कोई इशू नहीं आएगा। ट्रैक पैड भी इक्वल साइज का है तो इक्वली गुड है दोनों का इस मामले में परफॉर्मेंस या फिर यूजर एक्सपीरियंस। अब यहाँ पे Speakers में जो डिफरेंस है वो बता देता हूं आपको। दोनों के अंदर सिक्स Speakers तो आते हैं, लेकिन जो M1 Pro है 16 इंच वाला, इसमें हाई फिडिलिटी वाले सिक्स स्पीकर सिस्टम दिया है और इसके Speakers जो है यहीं पे आपको कीबोर्ड के साइड में दिख जाएंगे, जिसकी वजह से बेटर एक्सपीरियंस आपको आता है। और mic में भी डिफरेंस है। मैकबुक एयर 15 इंचेस वाले में three mic array with directional beam forming microphones है, यानी कि तीन माइक्स है, और 16 इंचेस वाले के अंदर भी तीन माइक्स है, लेकिन स्टूडियो क्वालिटी के माइक्स है with high signal to noise ratio. Wireless technology के अंदर जो है यहाँ पे बहुत मेजर डिफरेंस नहीं है, दोनों के अंदर वाईफाई 6 है, वाईफाई 6E नहीं आता एयर 15 इंचेस वाले में, लेकिन इसमें ब्लूटूथ वर्जन 5.3 है, जबकि 16 इंचेस वाले प्रो के अंदर है ब्लूटूथ वर्जन 5.0। बैटरी और Charging की बात करें तो एयर 15 इंचेस की बैटरी है 66 वाट आवर की, जबकि प्रो 16 इंचेस वाले की बैटरी है 100 वाट आवर की। और यहाँ पे जो Charging स्पीड है वो आपको प्रो में ज्यादा मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे 140 वाट का चार्जर आपको बॉक्स के साथ मिलता है, जबकि एयर 15 इंचेस वाले के साथ दो ऑप्शन है, एक तो 35 वाट और 70 वाट। बाकी बैटरी लाइफ सिमिलर ही है एप्पल के मुताबिक। किसी मामले में जो है 16 इंचेस प्रो जो है वो एक घंटा ज्यादा बैटरी लाइफ निकालता है, किसी में एयर 15 इंचेस वाला। अब स्पेक्स को कंपेयर कर लेते हैं। एयर 15 इंचेस के अंदर आता है एप्पल का M2 chip with 8 GB of RAM and 256 या 512 जीबी का SSD, और दोनों मॉडल्स के अंदर बीस हजार रुपए का फर्क है। अगर आप 256 या 512 लेना चाहते हैं तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। जबकि बेस वर्जन वाला 16 इंचेस M1 Pro के अंदर आता है M1 Pro chipset, 16 GB of RAM और 512 जीबी का SSD। तो बेस वर्जन भी इसका जो है इससे आपको सारे स्पेसिफिकेशन ट्वाइस गुड देगा, जैसे डबल रैम और डबल स्टोरेज। और एयर 15 इंचेस के अंदर 8 कोर का सीपीयू और 10 कोर का जीपीयू है, जबकि M1 Pro के अंदर आपको 10 कोर का सीपीयू और 16 कोर का जीपीयू है। और मेमोरी बैंडविड्थ भी जो है एयर 15 इंचेस की 100 जीबीपीएस है, जबकि 16 इंचेस वाले की है 200 जीबीपीएस। तो डबल बैंडविड्थ आपको मिलती है मेमोरी के मामले में। अब चलिए दोनों की SSD स्पीड जो है ये कंपेयर करके देख लेते हैं। अब डिस्क स्पीड चेक कर लेते हैं ब्लैक मैजिक स्पीड टेस्ट के जरिए से, रीड और राइट स्पीड दोनों के अंदर। तो मैकबुक एयर 15 इंचेस वाले में सबसे पहले देख लेते हैं 256 जीबी वेरिएंट है, इसलिए बहुत ही बुरी यहाँ पे आपको रीड और राइट स्पीड देखने मिल रही है। अगर यही 512 जीबी होता तो इससे बेटर होती, लेकिन M1 Pro जितनी अच्छी आपको देखने नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं 15 टू 1600 की यहाँ पे रीड और राइट स्पीड आपको देखने मिलती है। एक बार फिर से इसको रन करते हैं, यहाँ पे रीड स्पीड भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं वही 15 1600 के आसपास है, इससे कम भी होती है। और एक बार हमारे M1 Pro के अंदर भी इसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये स्पीड में जो है जबरदस्त आपको स्पीड देगा, इतनी बिल्कुल भी ये जो नए मैक्स है M2 वाले ये देते नहीं है। तो ये चीज में एप्पल ने थोड़ा कॉम्प्रोमाइज कर दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं रीड और राइट स्पीड में कितना फर्क है, ऑलमोस्ट जो है ट्रिपल आपको स्पीड देखने मिलती है, जो कि आपको M2 Air के अंदर देखने मिलती है। उसके मुकाबले M1 Pro के अंदर ट्रिपल स्पीड जो है आपको मिल जाती है, तीन गुना स्पीड। SSD स्पीड का कंपैरिजन आपने देख लिया। अब ये स्पेसिफिकेशन और SSD स्पीड में आपको डिफरेंस नजर आया, ये परफॉर्मेंस में कितना डिफरेंस जो है मेक करता है ये हम चेक करेंगे फाइनल कट प्रो में वीडियो रेंडर करके। अभी हम फाइनल कट प्रो का वीडियो रेंडरिंग टेस्ट करेंगे, देखें ज्यादा फास्ट कौन सा है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसको चार्जिंग पे से हटा देते हैं दोनों ही मैक्स को, तो हटा दिए। और यहाँ पे जो है ब्राइटनेस भी दोनों की हम चेक कर लेते हैं फुल है या नहीं, म्यूट कर देते दोनों को। और यहाँ पे आपको मैं बैटरी दिखा देता हूँ कि 100% पे चार्ज है, उसकी भी चेक कर लीजिए 100% पे चार्ज है। तो बैटरी किसकी ज्यादा ड्रेन होगी, इसकी होनी चाहिए क्योंकि इसमें पावर भी ज्यादा है और जल्दी ये रेंडर भी करेगा। बाकी बैकग्राउंड रेंडरिंग वगैरह सब मैंने ऑफ रखा है दोनों के अंदर। अब यहाँ पे हम सबसे पहले देख लेते हैं वीडियो जो स्क्रबिंग के अंदर आपको कोई प्रॉब्लम आती है या नहीं आती। तो 4K वीडियो है, डुअल लेयर है, वहां पे भी चेक कर लेते हैं एक बार, तो वहां पे भी कोई दिक्कत आपको नहीं आनी चाहिए क्योंकि हम लोग यूज करते हैं रेगुलर, तुमको पता है। और यहाँ पे भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। यहाँ पे प्ले करके भी आपको दिखा देता हूँ ये वाली वीडियो। देखिए MacBook Pro M1 Pro के अंदर तो सोलह जीबी का रैम है, इसमें आठ जीबी का, फिर भी इसमें ठीक ठाक जो है चल जाती है वीडियो, कोई इशू नहीं आएगा। लेकिन जितने लेयर्स आप ज्यादा ऐड करते जाएंगे और यहाँ पे लाइब्रेरी में भी जितने फाइल्स आप ऐड करते जाएंगे तो इशू आ सकता है। और यहाँ पे क्योंकि अभी सिर्फ फाइनल कट प्रो ही ओपन है, बाकी कोई भी दूसरा एप्लीकेशन ओपन नहीं है, तो सब स्मूथली चलेगा। लेकिन जितने ऐप्स अगर आप ओपन करेंगे, सफारी वगैरह ओपन करेंगे बैकग्राउंड में, तो एट जीबी वाला जो है थोड़ा सा लैग कर सकता है। अब यहाँ पे एक्सपोर्ट में जाते हैं दोनों ही मैक्स में और आपको सेटिंग्स बता देता हूँ कि एक तो वीडियो की जो फाइल साइज है, वीडियो की जो लेंथ है वो सेम है दोनों के अंदर, देख सकते हैं आप 18 मिनट्स 9 सेकंड्स, 18 मिनट 9 सेकंड्स। और यहाँ पे जो एक्सपोर्ट साइज है, फाइल साइज, वो 8.48 जीबी है, यहाँ पे भी 8.48 जीबी है। इससे बड़ा भी हम फाइल साइज लेके आ सकते हैं, एक्सपोर्ट अलग फॉर्मेट में कर सकते हैं, लेकिन फिर टाइम ज्यादा जाएगा वीडियो बनाने के भी। इसमें फर्क आने वाला है, लेकिन कितना आएगा वो चेक कर लेते हैं हम यहाँ पे। तो यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर लेते हैं और एक्सपोर्ट जो है एक साथ हम करेंगे दोनों को। तो एक्सपोर्ट करेंगे इन 3 2 1 गो। और यहाँ पे स्टार्ट हो गया एक साथ एक्सपोर्टिंग। यहाँ पे जो बैकग्राउंड टास्क है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ, इसके अंदर भी हम सामने रख देंगे ताकि आपको जो परसेंटेज है कितना हुआ है दोनों के अंदर वो भी पता चल जाएगा। अब मैंने इसके पहले भी कर चुका हूँ इस पे, तो नाइन मिनट फिफ्टी सेकंड्स के आसपास या थर्टी सेकंड्स के आसपास लगता है इसमें M1 Pro के अंदर। इसमें कितना लगता है वो भी मुझे देखना है। तो चलिए नाइन मिनट्स होने के बाद मिलते हैं। अब यहाँ पे गाइस जैसे आप देख सकते हैं जो हमारा M1 Pro वाला मैक है ये 94% पे आ गया है। नाइन मिनट्स थर्टी सेकंड के आसपास जो है ये पूरा कर देगा और इसको थोड़ा ज्यादा टाइम लगेगा क्योंकि ये 81% पे ही है। तो ये फर्क रहता है। और जैसे मैंने आपको बताया कि जो फाइल साइज है हमारा एक्सपोर्ट का वो ज्यादा बड़ा नहीं है, भले 18 मिनट्स की वीडियो है। अगर यही 45 जीबी, 40 जीबी, 30 जीबी का होता तो ये डिफरेंस जो है आपको और ज्यादा बड़ा देखने को मिलता। देखिए अभी ऑलमोस्ट इसने कर दिया 100%, आपके सामने ही मैं इसको होने देता हूँ। नाइन मिनट थर्टी सेकंड्स के आसपास जो है टाइम लेता है, जैसे मैंने पहले एक्सपीरियंस किया है तो उतना ही लेना चाहिए। और ये 99 हो गया और अभी ये 100 हो जाएगा। नाइन मिनट ट्वेंटी पे हम आ चुके हैं, मे बी और एट सेकंड जो है ये लेगा। तो यहाँ पे मैं लैब दबा देता हूँ, तो हमको एग्जैक्ट डिफरेंस भी मालूम पड़ जाएगा टाइमिंग का। और जब तक ये रेंडर करता है, अभी ये 87 पे है, हम इसकी बैटरी जो है वो चेक कर लेते हैं। तो ये 100% पे ही है, एक दो परसेंट ड्रॉप भी हो सकती है, but it was charge to hundred percent, तो 100% पे ही रहेगी। और इसकी भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि 100% रहेगी। मैं छेड़ना नहीं चाहता इसको, इसको पूरा कर लेने दीजिए, उसके बाद हम चेक करेंगे बैटरीज की। अभी गाइस ये 94 पे आ चुका है, कभी कभी 95 से सीधा 100 कर देता है, तो इसलिए मैंने अभी जो है रिकॉर्डिंग यहाँ पे स्टार्ट कर दिया कि 95 हो गया है और यहाँ पे इसने 100% रेंडर कर दिया है जो मैंने एक्सपेक्ट किया था। तो यहाँ पे जो डिफरेंस है दोनों के बीच में वो है 59 सेकंड्स का या एक मिनट का। एक मिनट ज्यादा टाइम लिया हमारे मैकबुक एयर ने, लेकिन ये आठ जीबी के एक्सपोर्ट साइज वाली वीडियो के लिए था। अगर बड़ा फाइल साइज रहेगा तो ज्यादा भी लग सकता टाइम, और इसकी बैटरी भी 100% पे ही है। तो यहाँ पे इस तरीके का परफॉर्मेंस में आपको डिफरेंस आता है जब वीडियो एडिटिंग आप करेंगे तो। तो ये था रिजल्ट दोस्तों फाइनल कट प्रो का। अब अगर आप five one two G B S S D वाला एम टू एयर लेने वाले हैं 15 इंच वाला, तो डिफरेंस जो है प्राइस में बहुत कम रहता है, जिसकी वजह से मेरा सजेशन तो यही रहेगा कि भाई 16 इंचेस वाला प्रो ले लो, क्योंकि ना सिर्फ परफॉर्मेंस बल्कि आपको काफी सारी चीजों के अंदर जो MacBook Pro M one Pro 16 inches है वो बेटर रहेगा। सबसे बड़ी बात यहाँ पे जो Display की क्वालिटी है, Display का साइज है, वो आपको इसमें आउटस्टैंडिंग मिलने वाला है, इसके मुकाबले बहुत ज्यादा अच्छा है। स्पीकर की भी क्वालिटी जो है, डीपर बेस वगैरह वो सारी चीजें इसमें बेटर मिलने वाली है। साथ ही प्रोसेसिंग पावर भी इसमें ज्यादा है, चार्जिंग भी फास्ट है, आपको Ports भी ज्यादा जो है M1 Pro के अंदर ही देखने मिलने वाले हैं। तो ये जो प्राइस डिफरेंस रहेगा बहुत ही कम रहने वाला है, मैं अभी आपको बताऊंगा, और वो प्राइस डिफरेंस कंप्लीटली जस्टिफाइबल है, मतलब आप इसके लिए जाना ही समझदारी है इसके मुकाबले। और लॉन्ग रन में अगर आप देखें तो यही आपके लिए बेटर साबित होगा, ज्यादा प्रोडक्टिविटी भी आप इससे ही जो है निकाल पाएंगे। तो pricing की बात कर लेते हैं, तो आपको सीधा इनके वेबसाइट पे लेके चलता हूँ। apple store है जहां से मैंने ये सारी चीजें परचेस की है, वहीं से मैं करता हूँ। एप्पल का ऑथराइज रीसेलर है, आप भी वहां से करेंगे तो brand new seal pack with one year Apple warranty, GST bill आपके नाम पे उसके साथ आपको मिलेगा। तो ये iSense का वेबसाइट है आपके सामने। यहाँ पे मैकबुक एयर के दोनों मॉडल्स आपको बता देता हूँ। जो एट जीबी रैम और टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाला स्टोरेज वेरिएंट है उसकी कीमत है one lakh thirty five thousand rupees, और अगर इसमें आप पांच सौ बारह जीबी स्टोरेज लेते हो तो one lakh fifty five thousand के आसपास चला जाता है। बीस हजार रुपए आपको एक्स्ट्रा देने पड़ते हैं, लेकिन यहाँ पे रैम आपको आठ जीबी का ही मिलता है। उससे अच्छा मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप जो है brand new seal pack MacBook Pro M1 Pro 16 inch के लिए जाइए। इसमें आपको सीपीयू जीपीयू भी ज्यादा कोर का मिल रहा है, साथ ही आपको 16 जीबी का रैम मिल रहा है, 512 जीबी का SSD भी मिल रहा है, और इसका प्राइस है one sixty four nine hundred, यानी कि दस हजार रुपए महंगा M2 Air 15 inches वाले से, जो कि पांच सौ बारह जीबी में आता है। अगर आप 256 से कंपेयर करते हो डेफिनेटली यहाँ पे ज्यादा प्राइस डिफरेंस हो जाएगा, लेकिन 512 जो है वो कम से कम आपको लेना चाहिए अगर आपको एक्चुअल सीरियस काम करना है अपने मैक के साथ, और लॉन्ग टाइम के लिए भी अगर आप इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं, अदरवाइज एक्सटर्नल SSD पूरा टाइम आपको इसमें लगाना पड़ेगा। डेफिनेटली दस हजार रुपए एक्स्ट्रा देना जो है वर्थ इट है कंप्लीटली M1 Pro 16 inches के लिए। इसका प्राइस और थोड़ा कम था, अभी आप लोग जानते हैं कि लैपटॉप इंपोर्ट और ये सारी चीजों का सीन चल रहा है, तो pricing जो है थोड़ी थोड़ी बढ़ती जा रही है। लेकिन यहाँ पे अभी ये जो ऑफर है, मुझे लगता है अगर आपको एक नया मैक लेना हो, इन दोनों में कंफ्यूज हो तो M1 Pro 16 inches के लिए जाना चाहिए और ये वाला ऑफर आपको ग्रैब कर लेना चाहिए। अगर आपको ये परचेस करना है या ये भी परचेस करना है या इसका वन टेराबाइट वेरिएंट परचेस करना है, या मैंने जो रिसेंटली बाय किया है M1 Max वाला बत्तीस जीबी रैम वाला, वो अगर लेना है तो सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप परचेस कर सकते हैं। इनका स्टोर जो है आपको महाराष्ट्र के अंदर मिल जाएगा, स्टोर विजिट करके भी परचेस कर सकते हैं। और अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो आपका और बेनिफिट है, क्योंकि तीस हजार रुपए के आसपास आपको इस मैकबुक के ऊपर या इस मैकबुक के ऊपर कम भी मिल जाएगा आपके जीएसटी नंबर पे। वो बाद में आपको सेट ऑफ लेना पड़ता है, अगर आपको जीएसटी नंबर है तो आपको जानते ही होंगे ये सारी चीजें। और ये जो प्राइस मैंने बताया आपको, इंडिया में आप कहीं से भी हो आपको फ्री होम डिलीवरी मिल जाएगी, इस प्राइस में वो इंक्लूडेड है। तो ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो जहां पे मैंने कंपेयर किया M2 Air 15 inches को M1 Pro 16 inches के साथ। आप बताइए और कौन सा वीडियो आप मैक से रिलेटेड देखना चाहते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.